हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए video पर स्वागत है और इस video में हम बात करने वाले हैं कि प्लेट में कितने तरह का पोजीशन से welding मारा जाता है। अक्सर आपने सुना होगा कि one G, two G, three G, four G ये किस में होता है, ये प्लेट में होता है और प्लेट में ही one F, two F, three F और 4F होता है। तो ये किस तरह से हम प्लेट को रखेंगे तो हमारा जो पोजीशन है welding का वो चेंज हो जाता है, और सारा चीज़ इस video में डिटेल से जानेंगे। सबसे पहले आप ये जानिए कि जो हमारे पास one G, two G, three G, four G है, तो लास्ट में जो जी लगता है उसका मतलब क्या है। आप यहाँ पर प्लेट में देखिए, यहाँ पर ग्रुप बना हुआ है, है ना। ग्रुप यानी कि दोनों साइड से ग्राइंडर मार के ग्रुप बनाया जाता है और इसी ग्रुप को शॉर्ट फॉर्म में हम लोग जी बोलते हैं। ऐसा नहीं कि one group, two group, three group, ऐसा बोलने में अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए क्या करते हैं कि उसको शॉर्ट फॉर्म क्रिएट किया गया one G, two G, three G और 4g में इसको बोलने में आसानी होता है। जिस जगह पर welding मार रहे हैं तो आपको बिल्कुल ये सरफेस फ्लैट होना चाहिए। तो वन जी जो पोजीशन है सीधा फ्लैट पोजीशन है, यानी कि नीचे सरफेस पर रख दिया और जो वेल्डर है वेल्डर नीचे से ऊपर की ओर welding मारता चला जाएगा। तो इस पोजीशन को हम लोग बोलते हैं वन जी पोजीशन। ये अक्सर इंटरव्यू में पूछता है कि जो welding का पोजीशन होता है यानी कि welding मारने का, वो नीचे से ऊपर की ओर होता है या ऊपर से नीचे की ओर होता है, तो आपको बताना होगा तो नीचे से ऊपर की ओर welding मारते हैं। तो ये तो हमारा वन जी पोजीशन जो हुआ था फ्लैट पोजीशन हो गया। अब इसी को हम क्या करेंगे कि सीधा इस टाइप से ऐसे खड़ा कर देंगे। ये हो गया हमारा two G position. Two G position यानी कि इसको आप दूसरा बोल सकते हैं हॉरिजॉन्टल पोजीशन, इसको हिंदी में क्षैतिज बोला जाता है। और ये हमारा हो जाता है टू जी पोजीशन। इसमें क्या होता है, जो वेल्डर होता है लेफ्ट से राइट इस टाइप से welding मार सकता है या फिर राइट से लेफ्ट में welding मार सकता है। तो इस टाइप के जो पोजीशन होगा, कहीं पर भी आप welding मारते हैं तो क्या होगा, ये हो जाएगा हमारा टू जी पोजीशन। अब इसी में हम जब 3g करेंगे तो इस जो प्लेट है, प्लेट क्या होगा, सीधा इस टाइप से आ जाएगा। जो 3g पोजीशन हो जाएगा वो आपको वर्टिकल पोजीशन हो जाएगा, यानी लंबवत हो जाएगा। ये वेल्डर है कहीं भी तो वेल्डर क्या करेगा, नीचे से ऊपर की ओर इस टाइप से welding मारता चला जाएगा, ठीक है, तब ये परफेक्ट welding होगा। नहीं तो अब क्या होगा कि ऊपर से यदि नीचे करते हैं तो आपको मालूम है कि जो, अ, welding है, welding नीचे की ओर लटकता है। तो हमेशा जो 3g पोजीशन है वो 3g पोजीशन नीचे से लेके ऊपर तक welding मारता रहेगा। अब 4g जो पोजीशन होता है कि ये ऐसे सीधा उठाया यानी कि वर्टिकल में ही रहेगा ऐसे ही, और ये पोजीशन कहाँ चला गया, ओवरहेड। तो इसको हम यदि ओवरहेड कर लेते हैं इस टाइप से, और वेल्डर अब क्या करेगा, नीचे से welding मारेगा इसमें। तो इसमें क्या होता है कि थोड़ा सेफ्टी ज़्यादा चाहिए होता है क्योंकि ऊपर से welding नीचे की ओर गिरता है। तो इसीलिए जो होता है 3g और जो 4g welding होता है थोड़ा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि उसमें नीचे से ऊपर की ओर ले जाना पड़ता है 3g में, और जो 4g होता है आपका ओवरहेड हो जाता है, सर के ऊपर हो गया ये welding. अब इसमें क्या होगा, इसमें भी नीचे से ऊपर की ओर आपको जो वेल्डर है वेल्डर welding करेगा यहाँ पर।
तो इस टाइप से हमारा ये चार पोजीशन होता है, one G, two G, three G, four G. एक बार फिर से आप समझ लीजिए, आपको ये माइंड में रहेगा हमेशा बात। ये जो हो गया हमारा फ्लैट पोजीशन वन जी हो गया। आप इस टाइप से यदि हो जाता है हॉरिजॉन्टल में हो गया, ये 2g हो गया। अब इसी चीज़ को यदि हम इस टाइप से कर दें, ये वर्टिकल में हो गया तो ये 3g पोजीशन हो गया। और इसी पोजीशन को यदि हम ऊपर की ओर ऐसे लेके चले जाते हैं ओवरहेड यानी सर के ऊपर, तो ये हमारा 4g पोजीशन हो जाता है। तो इस टाइप से जो प्लेट में होता है चार पोजीशन होता है, one G, two G, three G और 4g। प्लेट में ही फोर पोजीशन और होता है, जैसे 1F, 2F, 3F और 4F। अब इस प्लेट के ऊपर इस टाइप से ये लाइफ हो गया है ना, लाइफ हो गया एक दूसरा पर। और अब इसमें वेल्डर जो है इस टाइप से welding मारेगा, है ना, लाइपिंग हो गया तब इसमें इस टाइप से welding मारेगा। तो इस टाइप के जो weld होगा उसको क्या बोलेंगे, फिलेट welding बोलेंगे। और जो ज्वाइंट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, फिलेट ज्वाइंट बोलते हैं। तो इसमें चार पोजीशन इसमें भी होता है, यानी कि टोटली जो होता है प्लेट में चार और चार आठ पोजीशन हो गया। जी पोजीशन जो होगा उसमें चार और जो एफ पोजीशन होगा उसमें भी चार। कि इसमें आपको ग्रुप बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। यहाँ पर देखिए अब कोई ग्रुप नहीं बनाना पड़ेगा आपको, आपको डायरेक्ट यहाँ से welding करना है। तो इस टाइप से जब welding करेंगे तो इसको 1F, 2F, 3F और 4F पोजीशन में करके आपको welding मारना होता है। एक प्लेट हमारा नीचे है बिल्कुल फ्लैट में, और दूसरा जो प्लेट है इस टाइप से इस पर रखा गया, और ये जो है यही 45 डिग्री एंगल में आपका ये उड़ जाता है। तो इस टाइप का जो होगा 1F पोजीशन ही कहा जाता है इसको। और इसमें जो वेल्डर है दोनों साइड से इस टाइप से welding करेगा, इधर से भी और इधर से भी। तो 2F पोजीशन जो होता है ये बिल्कुल आपका फ्लैट रहेगा, यानी कि जो प्लेट में हमें welding मारना है दूसरे प्लेट को तो बिल्कुल फ्लैट रहेगा। और जो दूसरा प्लेट आएगा वो बिल्कुल आपका ये 90 डिग्री में, यानी कि सीधा ये 90 डिग्री में रहेगा। और जो वेल्डर है, वेल्डर दोनों साइड से welding करता इस टाइप से आएगा। इधर से भी आपको नीचे से ऊपर की ओर या फिर ऊपर से नीचे, क्योंकि फ्लैट है तो इसमें कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है। आप ऊपर से आइए या फिर नीचे से आइए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा welding में। लेकिन इसमें जो 2F होगा, 2F में क्या होगा, एक प्लेट नीचे सरफेस पर होगा और दूसरा जो प्लेट होगा बिल्कुल 90 डिग्री में खड़ा होगा। तो इस टाइप का जो पोजीशन बनेगा उससे हम बोलते हैं 2F। अब 3F जो पोजीशन होता है, जैसे ये हमारे पास जो था, अब इसी को हम क्या करेंगे कि इस टाइप से यदि हम रख देंगे, ये सामने रहेगा फिर ये आपका एक प्लेट और दूसरा प्लेट जो है इस टाइप से आके ज्वाइंट होगा, यानी कि ये खड़ा रहेगा और इसके ऊपर ये प्लेट अगर आके ज्वाइंट होता है तो आप देखेंगे ध्यान से तो क्या है, टी पोजीशन हो जाता है। और जो वेल्डर है, वेल्डर इसमें नीचे से ऊपर की ओर welding मारता हुआ आएगा दोनों साइड से, यानी कि इस साइड से भी और उस साइड से भी मारता आएगा। और जो हमारे पास जो welding Position होगा वो क्या होगा, वर्टिकल होगा। देखिए ये वर्टिकल यानी कि लंबवत टाइप का है, है ना, नीचे से ऊपर की ओर, दोनों साइड से नीचे से ऊपर की ओर जब welding करेंगे तो इस टाइप का जो पोजीशन होगा उसको क्या बोलेंगे, 3F पोजीशन। इस जो हमारे पास जो 4F पोजीशन होता है, 4F पोजीशन को क्या करेंगे, सीधा जो हमारे पास जो ये पोजीशन है ना, ये सीधा चला जाएगा ओवरहेड, यानी कि ये टी पोजीशन ही है लेकिन क्या है, ये ओवरहेड हो गया हमारा। तो ओवरहेड हो जाएगा तो ये हमारा 4F हो जाएगा, यानी कि सर के ऊपर जब चला जाएगा ये तो ये हमारा 4F पोजीशन हो जाता है। और वैसे ही जो हमारे पास 4G भी था तो क्या था, वो भी था हमारे पास कि जो ऊपर में इस टाइप से लगा हुआ था, ये ओवरहेड रहता है 4G में, और इसमें भी क्या हो रहा है कि ये ओवरहेड हो गया। तो पोजीशन लगभग आपको समझने में थोड़ा डिफिकल्ट होता है, लेकिन क्या है कि पोजीशन लगभग सेम ही होता है। तो आपने सीखा क्या कि 1G, 2g, 3g और 4g जो कि ग्रुप welding होता है, जिसमें ग्रुप प्लेट में कटा होगा, और उसके बाद जो होगा जो 1F, 2F, 3F होगा वो क्या होगा, इसके ऊपर सीधा प्लेट के ऊपर प्लेट ऐसा रखा जाता है, यानी कि लाइपिंग होता है, या फिर इस टाइप से पोजीशन बनेगा तो इस टाइप की इसका पोजीशन बदलता है। तो दोस्तों प्लेट में टोटली 8 पोजीशन होता है, 4 ग्रुप पोजीशन और 4 जो होता है फिलेट पोजीशन, यानी कि एफ पोजीशन। तो आशा करता हूँ ये video आपको समझ में आया होगा। video समझ में आया होगा तो प्लीज़ video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।